नमस्कार साथियों, जैसा कि आप सभी को मालूम होना चाहिए कि हम लोग बात कर रहे हैं मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान के बारे में, और आप सभी लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और ख़ासकर मध्य प्रदेश के किसी goverment_exam की अगर आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों ने उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर देखे होंगे और आप सभी लोगों को मालूम ही होगा कि एमपी स्पेशल से आपकी परीक्षाओं में अच्छी खासी संख्या में क्वेश्चंस आते हैं। तो इन्हीं को ध्यान में रखते हुए आपका मैं तो इतना कह सकता हूं कि MPPSC में अगर आप लोग एमपी स्पेशल को नहीं पढ़ते हैं तो मुझे नहीं लगता है कि सिलेक्शन हो सकता है, क्योंकि आप देखते हैं एक बहुत बड़ी संख्या में आपके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो इन्हीं बातों को ध्यान में रखते हुए आपका एक सेपरेट प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है जिसके नाम जिसका नाम है MP special GK complete classes के नाम से। और इसमें हम लोग क्या करते हैं कि पहले एक चैप्टर को कवर कर लेते हैं, फिर आप देखिए उसी से संबंधित आपकी दूसरी क्लास ली जाती है और उस दूसरी क्लास में आपकी उस क्लास से संबंधित, मान लीजिए कि हम लोगों ने एक आपकी मध्य प्रदेश का सामान्य परिचय देखा था और उसमें हम लोगों ने मध्य प्रदेश सामान्य परिचय में बहुत विस्तार से बात की हुई थी मध्य प्रदेश के बारे में, एक तरह से आपका ये ओवरव्यू लिया हुआ था। उसके बाद आपने देखा है कि मध्य प्रदेश सामान्य परिचय से हम लोगों ने किस तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं आपकी परीक्षा में, उन सभी क्वेश्चंस को देखा था। और इससे क्या रहेगा कि आप लोग एक चैप्टर को विस्तार में पढ़ लेते हैं तो दूसरी जो क्लास रहेगी उसमें आप लोग क्वेश्चंस देख लेंगे तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि इस चैप्टर से कितने तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं, कौन से क्वेश्चंस महत्वपूर्ण हो सकते हैं और आपकी परीक्षाओं में किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो आप सभी को बता दूं कि हम लोगों ने पिछली क्लास में आपने देखा है कि मध्य प्रदेश का गठन और पुनर्गठन हम लोग देख चुके हैं और इस पर भी हम लोगों ने विस्तार से बात की हुई है। आज आप लोग जो मध्य प्रदेश देखते हैं ना, ये हमेशा से ऐसा नहीं रहा। आप देखते हैं कि उन्नीस सौ सैंतालीस को हमारा भारत आज़ाद होता है और उसके बाद आप देखेंगे उन्नीस सौ छप्पन में मध्य प्रदेश नाम का एक राज्य आता है। उससे पहले दूसरी स्थिति थी मध्य प्रदेश की। फिर आप देखते हैं कि सन दो हज़ार तक छत्तीसगढ़ जो आप देख रहे हैं ना, ये मध्य प्रदेश का हिस्सा रहता था। और आप देखेंगे कि तब तेलंगाना हो या आप कह सकते हैं कि अगर अभी भी छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश का हिस्सा होता तो आप देखते हैं कि इसकी सीमा कितने राज्यों से लगती, तेलंगाना से भी लगती, आंध्र प्रदेश से भी लगती, उड़ीसा से भी लगती, झारखंड से भी लगती। लेकिन याद रखिए जब आपका मध्य प्रदेश का हिस्सा था छत्तीसगढ़, तब आंध्र प्रदेश से लगती थी, इसकी सीमा आप देखें उड़ीसा से लगती थी और झारखंड से लगती थी। ठीक है, तो ये जरूर आप लोग याद रखिएगा। और आप सभी जानते हैं तेलंगाना तो दो हज़ार चौदह में राज्य बनाया गया था।
तो इन्हीं सभी इसका गठन और पुनर्गठन देखा जाता है, उससे किस तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो इसमें हमारे सामने पहला क्वेश्चन आपके सामने रखा गया है कि मध्य प्रदेश का गठन किस आयोग की अनुशंसा पर किया गया है। मध्य प्रदेश का गठन किस आयोग की अनुशंसा पर हुआ? फजल अली आयोग, काका केलकर, या फिर आप देखिए बताइए कि हरिश्चंद्र आयोग, या इनमें से कोई नहीं, या इनमें से कोई नहीं। तो मुझे लगता है कि आप लोगों को मालूम ही होना चाहिए, इस तरह के क्वेश्चंस भी पूछ लेता है कई बार। तो इसमें क्या लगाओगे? आप सभी जानते हैं कि फजल अली आयोग की अनुशंसा पर आपकी मध्य प्रदेश राज्य का गठन भी किया गया था। और एक बात और आपको बता दूं कि देखिए क्या है ना कि भाषाई आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य कौन सा था? आंध्र प्रदेश। एक क्वेश्चन कई बार पूछ लेता है, इसलिए बता रहा हूं, क्या कर रहा हूं, इसलिए बताया जा रहा है। और आप देखिए कि 1947 के पहले मध्य प्रदेश में अगर आप लोग जाएं तो चार स्टेट हुआ करते थे। पार्ट ए, इसमें आप देखेंगे इसकी राजधानी नागपुर थी और इसमें शामिल प्रांत थे आपकी सेंट्रल प्रोविंस और बरार, और इसके प्रमुख पहले प्रमुख हुए पंडित रविशंकर शुक्ल, ठीक है। फिर आप देखेंगे कि पार्ट बी था, इसकी राजधानी इंदौर रही और ग्वालियर भी रही, इसे इस प्रांत का नाम था मध्य भारत, और लीला लीलाधर सेठ यहाँ के प्रमुख हुए। पार्ट सी में आप देखेंगे रीवा आता था और विंध्य प्रदेश आप सभी जानते हैं प्रांत इसका नाम था और पंडित शंभुनाथ शुक्ल यहाँ के प्रमुख थे। पार्ट सी में ही आप देखें भोपाल भी शामिल था और भोपाल इसकी राजधानी थी, भोपाल स्टेट के नाम से आप लोग जानते थे। डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा इसके कौन थे? अध्यक्ष थे। तो ये आप सभी लोग याद रखिएगा, ठीक है। फिर आप सभी जानते हैं कि मध्य प्रदेश का एक तरह से गठन होता है और इसमें से इन क्षेत्रों में से जो चार स्टेट थे ना, इनमें से कुछ क्षेत्र बाहरी राज्यों में चला जाता है और आप देखेंगे इनमें से कुछ को मिलाकर आपका मध्य प्रदेश बनता है। अगर आप भोपाल स्टेट को देखें तो पूरा का पूरा मध्य प्रदेश में मिला दिया गया था और विंध्य प्रदेश को देखें तो इसमें भी आप देखेंगे पूरा का पूरा मध्य प्रदेश में मिला दिया गया था। सीपी बरार में आप देखेंगे आठ क्षेत्रों को छोड़कर शेष मध्य प्रदेश में मिलाया गया था और आठ क्षेत्र मुंबई राज्य में मिलाए गए थे। इनमें कौन कौन सा मिले? बुल्ढाना, अकोला, अमरावती, यवतमाल, वर्धा, नागपुर, भंडारा, चांदा, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा। और जो मध्य भारत प्रांत था इसमें एक आप देखिए भानपुरा तहसील मध्य प्रदेश को मिली थी, जबकि सुनील टप्पा ये आप देखेंगे राजस्थान को मिला था और जो बाकी हिस्सा बचा था ये मध्य मध्य भारत मध्य प्रदेश में मिला दिया गया था। एक तरह से आप समझिए कि एक क्या रहा कि भोपाल पूरा का पूरा मध्य प्रदेश में मिल गया।
और आप देखेंगे विंध्य प्रदेश पूरा का पूरा मध्य प्रदेश में मिल गया। बाकी आप देखेंगे जो आपका मध्य भारत था और सीपी बरार था, इसमें से कुछ कुछ क्षेत्र आपका बाहर चला गया था, बाकी का मध्य प्रदेश में मिल गया था। तो फजल अली आयोग को जरूर आप लोगों को याद रखना होगा। और इसी के आधार पर राज्य पुनर्गठन आयोग 1956 में बना था और उसके बाद मध्य प्रदेश राज्य का गठन हुआ 1 नवंबर 1956 को। और याद रखिए इसकी राजधानी भोपाल बनाई गई, लेकिन आपको मालूम होना चाहिए कि भोपाल उस समय जिस समय राजधानी बना उस समय क्या था, जिला नहीं था, वो एक, एक क्या थी, तहसील थी। ठीक है, 1972 में जाके क्या बनता है, जिला बनता है। तो ये भी याद रखिएगा। और इसकी सीमा अभी वर्तमान में आप देखें तो राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, लखनऊ यानी कि उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़ से लगती थी। और वैसे अगर आप सीमा की बात करें तो आप देखेंगे इसकी सीमा आप देखेंगे कितने राज्यों से लगती थी। इसकी सीमा आपकी उड़ीसा से भी लगती थी और आपकी आंध्र प्रदेश से भी लगती थी और झारखंड से, 7 राज्यों से लगती थी पहले, जब तक छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश का हिस्सा था। और जब तक मध्य प्रदेश का हिस्सा था देखिए तब तक आपको बता दूं क्या बताना है, ये बताना है कि आपका क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य था आपका मध्य प्रदेश। ठीक है, तो इसमें मत फजल अली आयोग, और अगर आपको मालूम है तो इसके बारे में तुरंत बता दिया करेगा। चलिए दूसरा क्वेश्चन आप लोग बताइए, राजस्थान की सिरोंज तहसील को किस जिले में शामिल किया गया था? राजस्थान की सिरोंज तहसील को किस जिले में शामिल किया गया था? खंडवा, रीवा, विदिशा, सतना। बताइए। तो सिरोंज तहसील को किस में शामिल किया गया था? ये आप देखेंगे विदिशा में शामिल किया गया था। किसमें? विदिशा में शामिल किया गया था। तो ये भी क्वेश्चन कई बार पूछ लेता है, क्या कर लेता है, पूछ लेता है आपसे, इसीलिए बोल रहा हूं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। सेंट्रल प्रोविंस, प्रोविंस एवं बरार की राजधानी कहाँ थी? इंदौर, भोपाल या फिर आप देखिए नागपुर या ग्वालियर। पीछे बता भी चुका हूं, तो आप सभी जानते हैं कि इसकी राजधानी नागपुर थी। क्या थी? नागपुर थी। मध्य प्रदेश में कितने संभाग एवं जिले हैं? वर्तमान की बात कर रहे हैं। इसमें 10 संभाग 52 जिले हैं, 10 संभाग 60 जिले हैं, 50 संभाग 10 जिले हैं, 10 संभाग 45 जिले हैं। तो आप सभी को मालूम होगा, मुझे लगता है कि 10 संभाग हैं और 52 जिले हैं। सबसे नया जिला आपका निवाड़ी ही है। अगला क्वेश्चन है, बुरहानपुर को किस जिले से पृथक करके नया जिला बनाया गया था? और ये क्वेश्चंस देखिए कई बार पूछ लेता है, इस तरह के क्वेश्चंस क्या कर लेता है, पूछ लेता है आपसे कि बुरहानपुर को किस जिले से अलग करके बनाया गया था जिला। किसे? बुरहानपुर की बात कर रहे हैं, समझ रहे हैं, एक गुना से, सतना से, शहडोल से या खंडवा से। तो आपको बता दूं कि बौद्ध समिति थी एक, इसकी सिफारिश पर बुरहानपुर को खंडवा से अलग करके बनाया गया था। कब की बात है? 15 अगस्त सन 2003 की बात है। तो आपको डेट भी बता दी है, ठीक है।
और इसी दिन आप देखिए कि इसी 2003 में अनूपपुर आपका शहडोल से अलग करके बनाया गया था और अशोकनगर गुना से अलग करके बनाया गया था। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश निम्न में से किस प्रकार का राज्य है? भू आवेष्टित राज्य या फिर आप देखिए सीमांत राज्य या मैदानी राज्य या इनमें से कोई नहीं। तो आप सभी जानते हैं भू आवेष्टित आवेष्टित राज्य है, इसकी सीमा कहीं जलमल से तो नहीं लगती है, आप सभी जानते हैं समुद्रों से बीच में है, हृदय प्रदेश इसीलिए तो कहते हैं आप लोग मध्य प्रदेश, हृदय प्रदेश, मध्य प्रदेश, ठीक है। तो ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा, इसमें क्या रहेगा? A option. अगला क्वेश्चन है, भोपाल को राज्य निर्माण के प्रारंभिक समय में किस प्रकार के वर्ग में शामिल किया गया था? Part A state, part B state, part C state, इनमें से कोई नहीं। तो आप सभी को मालूम होना चाहिए पार्ट सी स्टेट में शामिल किया गया था। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है इसमें। 25 मई उन्नीस को बी आर दुबे आयोग की सिफारिश पर कितने जिलों का गठन हुआ था? 25 मई उन्नीस को बी आर दुबे की आयोग की सिफारिश पर कितने जिलों का गठन हुआ था? 10, 5, 15, 6। तो याद रखिए ये आप देखेंगे कि कितने जिलों का? 10 जिलों का हुआ था। 10 जिले बनाए गए थे। कितने? 10 जिले बनाए गए थे। और मध्य प्रदेश में जो इसमें 10 में से आपके जिले थे कितने? 4, बड़वानी, श्योपुर, कटनी, डिंडोरी। बाकी छत्तीसगढ़ के 6 जिले थे उसमें, ठीक है। तो इसमें आप लोग याद रखिए 10 जिले बनाए गए थे। 30 जून उन्नीस सौ अट्ठानवे को सिंहदेव कमेटी की अनुशंसा पर कितने जिलों का गठन हुआ था? 12, 6, 5, 8। तो याद रखिए इसमें 6 थे। कितने थे? 6 थे। और आप देखेंगे इसमें से 3 मध्य प्रदेश के थे और 3 आपके छत्तीसगढ़ के थे। मध्य प्रदेश की बता देता हूं, उमरिया, हरदा, नीमच बनाए गए थे, ठीक है। छत्तीसगढ़ के गठन के पूर्व मध्य प्रदेश में कितने जिले थे? यानी कि आप देखिए कि सन 2000 तक मध्य प्रदेश में जिलों की संख्या कितनी थी? तो आप सभी जानते हैं कि 61 थी। कितनी थी? 61, 60, 50, 55, 61 थी इसमें। कितनी थी? 61 थी। लेकिन आप सभी को भी मालूम है कि 61 में से आपके कितने संभाग चले गए थे, कितने जिले गए थे? 16 जिले आपके कहाँ चले गए थे? छत्तीसगढ़ में। और छत्तीसगढ़ को 16 जिलों को अलग करके मध्य प्रदेश के 1 नवंबर सन 2000 को छत्तीसगढ़ राज्य बनाया गया था, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे मध्य प्रदेश में 45 जिले बचे थे, 9 संभाग बचे थे। तो ये भी याद रखिएगा।
अगला क्वेश्चन है, दो हज़ार सन 2000 में छत्तीसगढ़ के गठन के पश्चात मध्य प्रदेश में कितने जिले बचे थे? अभी जस्ट पीछे बचा बता चुका हूं, पैंसठ, चालीस, पचपन, पैंतालीस। कितने बचे थे? तो पैंतालीस बचे थे, आप सभी को मालूम है। अगला क्वेश्चन है, एक नवंबर सन दो सन उन्नीस सौ छप्पन को गठन के समय मध्य प्रदेश में कितने जिले थे? जिस समय मध्य प्रदेश की स्थापना हुई उस समय मध्य प्रदेश में कितने जिले थे बताइए, कुछ मालूम है या ऐसा ही? तो आप सभी जानते हैं, मुझे लगता है कि बताने की जरूरत ही नहीं है। पैंतालीस, छियालीस, तैंतालीस, चालीस। आपके देखिए तैंतालीस जिले थे और आठ संभाग थे। कितना? आठ संभाग थे, तैंतालीस जिले थे। भोपाल एवं राजनंदगांव को पृथक जिला कब बनाया गया था? छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ बहत्तर, तीस नवंबर उन्नीस सौ बहत्तर, छब्बीस अक्टूबर उन्नीस सौ बहत्तर और तीस नवंबर उन्नीस सौ बहत्तर। तो ये छब्बीस नवंबर की घटना है। छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ बहत्तर को आपका भोपाल को सीहोर से और दुर्ग से आप देखेंगे राजनंद नंदगांव को दुर्ग से अलग करके जिला बनाया गया था। तो ये दोनों याद रखिएगा, ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा इसमें। और आप सोचिए कि उन्नीस सौ बहत्तर तक सीहोर की एक छोटी सी आप कह सकते हैं कि तहसील थी आपकी भोपाल, लेकिन जिला थी, क्या थी? राजधानी थी, जिला नहीं था लेकिन ठीक है, फिर भी राजधानी था। पंद्रह अगस्त दो हज़ार तीन को अशोकनगर जिले को किस जिले से पृथक करके बनाया गया था? ये बता चुका हूं, फिर से बता देते हैं। कहा खंडवा, गुना, शहडोल और अनूपपुर। तो आप सभी को मालूम है कि गुना, क्योंकि पंद्रह अगस्त दो हज़ार तीन को तीन नए जिले बने थे आपके। इसमें आप देखेंगे ये एक तो बुरहानपुर था जो खंडवा से अलग करके बनवाया गया था, अनूपपुर था जो शहडोल से अलग करके बनाया गया था, अशोकनगर गुना से अलग करके बनाया गया था। तो इस तरह याद रखिएगा, ठीक है। फिर आप देखेंगे अगला क्वेश्चन आता है, क्या पूछ रहा है? अलीराजपुर को किस जिले से पृथक करके अलग जिला बनाया गया था? अलीराजपुर को कब बनाया गया? सबसे पहले तो आपको यही बताना है, बताइए। झाबुआ, नर्मदापुरम, सीधी, चंबल। कब बनाया गया? और सबसे बड़ी बात ये भी बताइए आप लोग, कौन सा ऑप्शन लगाओगे आप ही बता दीजिए। ये है सत्रह मई दो हज़ार आठ की बात है। अलीराजपुर और सिंगरौली दो नए जिले बने थे। क्या बने थे? जिले बने थे। झ झाबुआ, नर्मदापुरम, सीधी और चंबल।
झाबुआ, नर्मदापुरम, सीधी और ये आपका है चंबल। तो आप सभी जानते हैं कि झाबुआ, झाबुआ है इसमें क्या है, झाबुआ है आपका, ठीक है। तो झाबुआ आप लोगों को लगा देना है। अलीराजपुर आपका झाबुआ से अलग करके बनाया गया था। और देखिए सन 2008 में दो नए जिले बने थे, एक तो अलीराजपुर झाबुआ से और सीधी से अलग करके बनाया गया था सिंगरौली, ठीक है। तो 2008 में भी आप लोग याद रखिएगा। अगला है विंध्य प्रदेश की राजधानी कहाँ थी? ये आपको पीछे बता चुका हूं, फिर से बता देता हूं, आप कहें तो। रीवा थी इसकी, भोपाल, जबलपुर, रीवा और ग्वालियर। तो रीवा अभी भी आप देखिए विंध्य प्रदेश में ही आता है रीवा, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। सन 2008 में सिंगरौली जिले का गठन किस जिले के विभाजन करके बनाया गया था? ये बता चुका हूं, रीवा, सीधी, झाबुआ, शहडोल। बताइए। और इसमें आप लोगों को मालूम होना चाहिए ये सीधी से बनाया गया था। किससे? सीधी से। सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा आपका, सी नहीं बी ऑप्शन सही रहेगा। 2008 में बनाया गया था ये, ठीक है। कभी गलती हो जाती है तो आप लोग सुधार के नीचे लिख दिया करिएगा, आपकी भी जिम्मेदारी है। दसवां संभाग किसे बनाया गया था? दसवां संभाग किसे बनाया गया था? इंदौर को, रीवा को, होशंगाबाद को, शहडोल को। तो आप सभी जानते हैं कि दसवां संभाग किसे बनाया गया था? शहडोल को बनाया गया था। और ये बात है 14 जून 2008 की शहडोल संभाग बनाया गया था। इस संभाग में तीन जिले थे, शहडोल, उमरिया और अनूपपुर। शहडोल, उमरिया, अनूपपुर, ठीक है। तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। और इस संभाग में तीन जिले हैं, शहडोल, उमरिया, अनूपपुर। नर्मदापुरम किस संभाग का नया नाम है? होशंगाबाद, रीवा, जबलपुर, शहडोल। तो आप सभी जानते हैं कि होशंगाबाद का है नया नाम है, और नर्मदापुरम का जो मुख्यालय है ना संभाग का, ये होशंगाबाद में है, ठीक है। और अगस्त 2008 में होशंगाबाद का नाम बदलकर नर्मदापुरम कर दिया गया था। इसमें भी तीन ही जिले हैं, एक तो होशंगाबाद, हरदा, बैतूल, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, अविभाजित मध्य प्रदेश की सीमा कितने राज्यों से को स्पर्श करती थी? 7, 5, 6, 8। तो आप सभी बता चुका हूं 7 राज्यों को करती थी। एक बार और देख लीजिए, उत्तर प्रदेश 1, राजस्थान 2, गुजरात 3, महाराष्ट्र 4 और छत्तीसगढ़ भी मध्य प्रदेश में ही था, तो आंध्र प्रदेश 5, उड़ीसा 6 और झारखंड 7। और अभी वर्तमान में कितने से करती है? 5 से। कौन कौन से है? छत्तीसगढ़ 1, उत्तर प्रदेश 2, राजस्थान 3, गुजरात 4, महाराष्ट्र 5, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा।
देश में, देश के पांच राज्यों से मध्य प्रदेश की सीमा मिलती है। बताइए निम्न में से किस राज्य की सीमा मध्य प्रदेश को नहीं छूती है? राजस्थान, गुजरात, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल। तो आप सभी को मालूम है राजस्थान की छू रही, गुजरात की भी लग रही है, उत्तर प्रदेश की भी लग रही है, लेकिन पश्चिम बंगाल की नहीं लग रही है। लेकिन नहीं छूती है तो पूछा है तो आप लोगों को डी ऑप्शन लगा देना है, क्योंकि आप देखिए पश्चिम बंगाल ए है और मध्य प्रदेश ए है, कहां से सीमा छुएगी, ठीक है। निम्न में से किस नगर का नाम चंद्रशेखर आजाद नगर घोषित किया गया? बताइए। सतना और सतना, रतलाम, झाबुआ, भावरा। तो ये आपको मालूम होगा कब किया गया था, 2010 की बात है। भावरा गांव का नाम बदल के चंद्रशेखर आजाद नगर घोषित कर दिया गया था। अलीराजपुर जिले में पड़ता है ये, ठीक है। विंध्य प्रदेश की राजधानी कहाँ थी? ये बता चुका हूं, रीवा में थी। कहाँ थी? रीवा में थी। मध्य प्रदेश का नामकरण किसने किया था? महात्मा गांधी, श्याम चरण शुक्ल, जवाहरलाल नेहरू, डॉक्टर हरि सिंह। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किया था। किसने? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, ठीक है। तो ये भी याद, तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इसका नामकरण किया था, ठीक है। फिर आप देखेंगे कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा, सबसे बड़ा संभाग जबलपुर, इंदौर, भोपाल, नर्मदापुरम, तो जबलपुर है, ठीक है। तो इसमें ये भी याद रखिएगा। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला छिंदवाड़ा, भोपाल, इंदौर और रीवा। तो आप सभी जानते हैं कि छिंदवाड़ा है, इसमें कितना है? छिंदवाड़ा है आपका। और छिंदवाड़ा का अगर आप लोग देखें ना, क्षेत्रफल देखें तो 11,815 वर्ग किलोमीटर है इसका, ठीक है। और आप देखें तो ये हुए आपके कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस, और मुझे लगता है कि आप लोगों ने विस्तार से पढ़ा है तो उसमें काफ़ी बता चुका हूँ। मुझे नहीं लगता है कि कुछ आप लोगों को छूटे होंगे। जिला पुनर्गठन समितियां भी थी, बी आर दवे समिति हो गई उन्नीस सौ उन्नीस सौ उन्यासी, उन्नीस सौ तिरासी में बनी थी, लेकिन उन्नीस सौ अंठानवे में इसने अपना काम किया था। एम एस सिंहदेव समिति थी, जून उन्नीस सौ अंठानवे में बनी थी। और जब मध्य प्रदेश राज्य बनाया जा रहा था तब संविधान में सातवां संविधान संशोधन हुआ था। और जब छत्तीसगढ़ अलग किया गया इसमें चौरासीवां संविधान संशोधन था, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा। और अगर जिलों की बात करें तो देखिए उन्नीस सौ अंठानवे में श्योपुर से अलग करके श्योपुर मुरैना से अलग करके बनाया गया था। और उन्नीस सौ अंठानवे में ही आप देखेंगे शहडोल से अलग करके उमरिया बनाया गया था, मंदसौर से अलग करके नीमच बनाया गया था उन्नीस सौ अंठानवे में ही, होशंगाबाद से अलग करके हरदा बनाया गया था उन्नीस सौ अंठानवे में ही, जबलपुर से अलग करके कटनी बनाया गया था उन्नीस सौ अंठानवे में ही, उन्नीस सौ अंठानवे में ही मंडला से डिंडोरी बनाया गया था, उन्नीस सौ अंठानवे में ही आप देखेंगे पश्चिमी निमाड़ खरगोन से बड़वानी बनाया गया था। और आप देखेंगे 2003 में खंडवा जिसे पूर्व निमाड़ कहते हैं इसे बुरहानपुर बनाया गया था। 2003 में गुना से अशोकनगर बनाया गया था।
2003 में ही आप देखेंगे शहडोल से अनूपपुर बनाया गया था। 2008 में आप देखेंगे झाबुआ से अलीराजपुर बनाया गया था। 2008 में आप देखेंगे सीधी से सिंगरौली बनाया गया था। आगर मालवा आपका 2013 में बना शाजापुर से अलग करके। निवाड़ी 2018 में बना, ये टीकमगढ़ से अलग करके बना। तो इन सब के बारे में एक सामान्य जानकारी रखा करिएगा। 10 संभाग हैं आपके, इसे कौन रखा रहा है। तो यही कहानी हुई और आप लोग अपना सुझाव बताइएगा, ठीक है। कुछ अगर कमी रह गई, कुछ और क्वेश्चंस बढ़ाना हो, जैसी भी आपकी इच्छा रहेगी रहेगी उस पर हम लोग काम करते रहेंगे। चलिए आप लोग एंजॉय करते रहिए। अगले चैप्टर में हम लोग मध्य प्रदेश के परिप्रेक्ष्य में बात कर रहे हैं, मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान की। तो इसमें हम लोग अगला चैप्टर कौन रहेगा हमारा, मध्य प्रदेश का एक इतिहास देखेंगे। इसमें हम लोग मध्य प्रदेश का प्रागैतिहासिक इतिहास देखेंगे, प्राचीन, मध्य, आधुनिक, और जो जैसा कि होता है कि उसके बाद हम लोग आपके मध्य प्रदेश के इतिहास से जिस तरह के क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में बनेंगे उनको भी हम लोग देख लेंगे एक एक करके, ठीक है।